Welcome to Indian Tadka. आज हम बनाएंगे bathue ki sabji और एक बार आप ये सब्जी चख लोगे ना तो आप इस सब्जी के दीवाने हो जाओगे। स्वाद से और सेहत से भरपूर है ये सब्जी। तो बिना ज़्यादा आपका टाइम लिए जल्दी से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये सभी वेजिटेबल्स ली है। यहाँ मैंने 500 ग्राम की गुच्छी होती है इसकी ये, तो 500 ग्राम के ये बथुआ लिया है, जिसे मैंने इस तरह से अच्छे से वॉश करने के बाद बारीक कट कर लिया है। साथ ही मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो टमाटर, एक बाउल मटर और दो से तीन हरी मिर्चें ली हैं। इस सब्जी को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट में ही ये सब्जी बन करके तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको गैस पर एक कढ़ाई लेनी है। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल आपको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, लगभग दो छोटी चम्मच के करीब मैं इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल को आपको अच्छे से गर्म कर लेना है भाप निकलने तक। और जब आपका ऑयल एकदम अच्छे से गर्म हो जाता है तब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। इस सब्जी में लहसुन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा लहसुन का, आप इसे ज़रूर डालिएगा। लहसुन को मैंने एकदम बारीक कट करके ऐड किया है। लहसुन के साथ ही एक सूखी लाल मिर्च, और जब आपका लहसुन एकदम अच्छे से हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाता है तब आपको इसमें ऐड कर लेना है प्याज। प्याज को आपको हल्का ट्रांसपेरेंट होने तक भून लेना है। और जब आपका प्याज इस तरह से हल्का सा भून जाता है तब आपको इसमें ऐड करनी है हरी मिर्चें। मैंने यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्चें ली हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। हरी मिर्च भी हमारी हेल्थ के लिए अच्छी रहती है, तो आप इसमें लाल मिर्च कम ऐड करके हरी मिर्च ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। हरी मिर्च और प्याज को कुछ देर तक भून लें और फिर हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले। लगभग एक मिनट तक भून लिया है और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पर बिल्कुल सिंपल मसाले इसमें ऐड किए हैं जो इजीली सभी के घर पर मिल जाते हैं। एकदम आसान तरीके से मैं ये रेसिपी आपको बता रही हूँ और यकीन मानिए एक बार आप इस तरह से ये सब्जी बना करके खा लोगे ना तो आप उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। बहुत पसंद आएगी सभी को, सभी आपसे रेसिपी पूछेंगे अगर आप इस तरह से ये रेसिपी ट्राई करोगे तो। तो सभी मसाले अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद मैं यहाँ पर एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। ये कश्मीरी लाल मिर्च बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, बस ये हल्के से अच्छे कलर के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, जिससे सब्जी में एक अच्छा कलर आ जाएगा। तो सभी मसालों को मिक्स करने के साथ ही आपको इसमें ऐड कर लेने हैं टमाटर। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को एकदम बारीक चॉप करके लिया है। टमाटर ऐड करने से आपको इस सब्जी में अलग से खटाई डालने की ज़रूरत नहीं है, एकदम चटपटी सब्जी बनेगी। तो टमाटर ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लें।
अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का ये पेस्ट बना करके तैयार किया है। अगर आप लहसुन ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं, बिना लहसुन अदरक के भी ये सब्ज़ी बन जाएगी। लेकिन इस सब्ज़ी में लहसुन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, यकीन मानिए। इस तरह से सेम इस तरीके से आप ये सब्ज़ी एक बार ट्राई कर कर देखिएगा और यकीन मानिए अगर आपने उंगलियां नहीं चाटी तो कहिएगा। तो ये सभी चीज़ें मिक्स कर लें और अब आपको इसमें ऐड करनी है मटर। दोस्तों आपको सभी चीज़ें साथ के साथ ही डालते रहना है, जिससे आपका टाइम भी कम लगेगा और सभी चीज़ें एक साथ पकती भी रहेंगी। तो मटर ऐड करने के बाद आपको तुरंत इसमें ऐड कर लेना है बथुआ, जो आपने एकदम अच्छे से वॉश करके कट करके तैयार किया है। और ध्यान रहे बथुए को आपको कट करने से पहले अच्छे से वॉश कर लेना है। अगर आप कट करने के बाद वॉश करेंगे तो ये अच्छे से साफ़ नहीं हो पाएगा, इसलिए आपको इसे कट करने से पहले वॉश कर लेना है। और अब आपको इसमें ये पूरा बथुआ ऐड कर लेना है और सभी मसालों के साथ, सभी पूरी सब्जी के साथ मिक्स कर लेना है। बथुआ हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, खास करके पेट की प्रॉब्लम्स के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अगर आपको कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है, गैस की प्रॉब्लम रहती है तो आप ये ज़रूर खाइएगा, आपको राहत मिलेगी। तो बथुआ ऐड कर लेने के बाद अब आपको इसे ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। बथुए को हमने सभी मसालों के साथ मिक्स कर लिया है। अब गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखते हुए हमें इसे ढक करके लगभग दो मिनट के लिए पका लेना है। और दो मिनट के बाद प्लेट को हम हटा लेंगे और जो ये सब्जी है वो ऑलमोस्ट पक कर के तैयार हो गई है। बथुए ने अपना सारा मॉइस्चर छोड़ दिया है। अब मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ कि ये जो सब्जी है वो पकी है या नहीं। पहले तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आपको इसे चेक करने के लिए क्या करना है, थोड़ा सा बथुआ आपको इस तरह से हाथ में लेना है और इस तरह से मैश करके देख लेना है। अगर ये आसानी से मैश हो रहा है तो यानी कि आप समझ सकते हैं ये जो बथुआ है वो आपका रेडी हो गया है। और आप देख पा रहे हैं ये आसानी से मैश हो रहा है, यानी कि ये जो बथुआ है वो तैयार हो गया है, पक गया है। अब हम इसका पानी ख़त्म करने के लिए इसे खुला ही एक मिनट के लिए और पका लेते हैं। आप चाहे तो इसमें ये पानी रख सकते हैं, लेकिन अगर आप एकदम सूखी सब्जी चाहते हैं तो आप इस तरह से एक मिनट तक पका लें और आपकी जो ये सब्जी है वो रेडी हो गई है। आप देख पा रहे हैं कितनी बढ़िया सब्जी बनी है और इस सब्जी का टेस्ट में तो कोई जवाब ही नहीं है। सभी सब्जियाँ फीकी लगेगी आपको इसके आगे। तो इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और नेक्स्ट रेसिपी आप किस सब्जी की जानना चाहते हैं उसके लिए भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में सजेस्ट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि आपके लिए वो जल्द से जल्द लाऊं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.